Hello guys, welcome to tacit classes English with Monika. आज हम पढ़ेंगे आपकी first flight बुक का first chapter A LETTER TO GOD, उसके मल्टीपल चूज क्वेश्चंस। ये जो क्वेश्चन बच्चों मैं आपको आज कराने वाली हूँ ये मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्ज़ाम्स के लिए। ओके, तो एक बात मैं और आपसे कहूँगी बच्चों, यदि आपने अभी तक इस चैप्टर को अच्छे से नहीं पढ़ा है तो आप इसका लाइन वाइज लाइन हिंदी में एक्सप्लेनेशन का मेरा वीडियो है वो आप देख लीजिए, उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी। पहले उस वीडियो को अच्छे से देखिए, चैप्टर को समझिए, तब ये मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस आपको अपने आप ही लर्न होते जाएंगे, ठीक है ना। तो ये जो मैंने आपको क्वेश्चन दिए हैं वो आपके चैप्टर में से ही बनाए हैं, ठीक है, इसलिए चैप्टर को आपको समझना बहुत ज़रूरी है। तो चलिए शुरू करते हैं। Who is the author of a lesson A LETTER TO GOD? ये जो लेसन है आपका A LETTER TO GOD, इसके राइटर कौन है? Liam O'Flaherty, Frederick Frosty, G L Flinders, Arup Kumar Dutt. तो आंसर है जी एल फ्लिंडर्स। ओके, चलिए सेकंड क्वेश्चन देख लेते हैं क्या है। Who was Lencho? Lencho कौन था आप बताएंगे? A shopkeeper, a poor farmer, a poor gardener, a priest. कौन था आप सबको पता है। क्या मालूम है आपको कि वो एक पुअर फार्मर था, ठीक है। तो आंसर है a poor farmer. Third question देख लेते हैं। Who did Lencho have faith in? ऐसा कौन था जिसमें लेंचो को विश्वास था? अगर आपने चैप्टर पढ़ा है तो आप सबको पता है कौन था ऐसा। ऐसे थे गॉड, ठीक है। तो इसका आंसर क्या होगा? ए, गॉड, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। Lencho was an ox of a man, it means. देखिए जब आप चैप्टर पढ़ेंगे तो वहाँ पर आपको ये लाइन मिलेगी कि लेंचो जो है एक ऑक्स के जैसा था। वो ऑक्स के जैसा था मतलब ऑक्स नहीं था, वो कोई ऐसा आदमी नहीं था जो ऑक्स जैसा लगता था। इसका मतलब क्या है वही आप यहाँ पर हमने पूछा है। He was so simple like an ox. क्या वो ऐसा था कि ऑक्स के जैसा बिल्कुल सिंपल सा था, सादा सा था? He worked like animal in the field, या फिर वो ऐसे काम करता था फील्ड में जैसे कि कोई जानवर, मतलब जानवरों की तरह बहुत ज़्यादा मेहनत करता था वो। He looked like an ox, या फिर वो ऑक्स की तरह दिखाई देता था इसलिए उसको बोलते थे Lencho was an ox on an ox of a man. His face as big as an ox, या फिर उसका चेहरा इतना बड़ा था जैसे कि किसी ऑक्स का। तो आंसर क्या है? He worked like an animal in the field. Okay, next है where was Lencho's house situated? कि लेंचो का हाउस जो है कहाँ पर सिचुएटेड था?
अगर आपने चैप्टर पढ़ा है तो आपको अच्छे से पता होगा। Crest of a low hill, top of the plateau, bottom of the hill, near by the post office. तो आंसर है crest of a low hill. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। What do you mean by huge mountain of cloud? अब चैप्टर में huge mountain mountain of cloud ये यूज़ हुआ है, ठीक है, तो इसका मतलब क्या है? ह्यूज माउंटेन्स ऑफ क्लाउड्स, क्या मतलब है इसका? Very dark clouds, clouds making hilly pattern, mountain look like clouds, या फिर क्लाउड्स प्रॉमिसिंग हैवी रेन्स। इसका मतलब क्या है? तो इसका मतलब है क्लाउड्स प्रॉमिसिंग हैवी रेन्स, कि इतने गहरे बादल, इतने काले बादल आए हुए थे जिनसे वर्षा होनी ही होनी थी। ठीक है, चलिए, what did Lencho hope for? Lencho किस चीज़ की आशा रखता था, क्या आशा थी उसकी? तो ऑप्शन देख लेते हैं। उसकी आशा क्या एक फोटोग्राफ की थी, वो एक फोटोग्राफ खिंचवाना चाहता था, हाँ, आ स्नोफॉल, स्नोफॉल चाहता था वो, आ शावर ऑफ रेन या स्ट्रॉन्ग विंड, क्या चाहता था? तो आंसर है उसका आ शावर ऑफ रेन, यानी इसका आंसर है सी। ठीक है, चलिए अगला देख लेते हैं। Which crop was growing on Lencho's field? ये तो आप सबको पता ही है, कौन सी क्रॉप ग्रो हो रही थी उसकी फील्ड में? कॉर्न। ठीक है, what was the only thing that the earth needed according to Lencho? Lencho के अकॉर्डिंग कौन सी ऐसी थिंग थी, कौन सी ऐसी चीज़ थी जो कि पृथ्वी को चाहिए? कौन सी चीज़ थी? Lots of green tree, sunlight, a shower या फर्टाइल मड? क्या चाहिए पृथ्वी को? पृथ्वी को चाहिए आ शावर, यानी वर्षा चाहिए। ठीक है, the field of corn dotted with flower means that. अब एक और वहाँ पर एक्सट्रैक्ट में यूज़ हुआ है of the field of corn dotted with flower means that. अब इसका मतलब क्या है? देखिए बच्चों, ये जो आपके क्वेश्चंस हैं ना, वो मैंने बहुत ध्यान से आपकी चैप्टर में से एक एक लाइन पढ़ पढ़ के बनाए हैं, तो आप समझ लीजिए ये मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके। ठीक है, तो आप अच्छे से इनको पढ़ के जाइएगा एग्जाम्स में। हाँ, तो the field of corn dotted with flowers means that, इसका मतलब क्या है? The flower had shrunk in size, not a single flower was bigger than a dot, the flower were scattered across the field, the flower were in a shape like dot. क्या मतलब है इसका? इसका मतलब है the flower were scattered across the field. ठीक है, Lencho started writing a letter to God on. Lencho ने गॉड को लेटर लिखना कब स्टार्ट किया था, कब शुरू किया था? Tuesday morning, Monday morning, Sunday night या संडे मॉर्निंग? आपने अगर चैप्टर पढ़ा है तो आप सबको पता होगी कब शुरू किया था उसने। डे ब्रेक। डे ब्रेक मतलब जब दिन निकलता है, यानी मॉर्निंग का टाइम था। और कब का टाइम था वो? संडे मॉर्निंग का, ठीक है। Why did Lencho need money? Lencho को पैसे की ज़रूरत क्यों थी? To buy a big house, एक बड़ा सा घर खरीदना चाहता था वो। टू बाय अ ऑक्स, या उसे एक बैल की ज़रूरत थी, वो खरीदना चाहता था। To save his family from hunger, या अपने परिवार को भूख से बचाना चाहता था। टू बाय अ ट्रैक्टर, या फिर उसे अपने फील्ड्स के लिए ट्रैक्टर की ज़रूरत थी। तो आंसर है to save his family from hunger. Okay, अगला देखिए, Who does Lencho have complete faith in? Lencho को विश्वास किस में था? सबसे ज़्यादा विश्वास अपने आप में या अपने बेटे में या पोस्ट मास्टर पर विश्वास था या फिर था भगवान पर? तो उसे विश्वास था भगवान पर, ठीक है। How did Lencho decide to contact his last resort? Lencho ने कैसे डिसाइड किया कि वो अपना जो आखिरी सहारा है उससे कांटेक्ट करेगा? आखिरी सहारा कौन था? आखिरी सहारा थे भगवान। तो भगवान से वो कैसे कांटेक्ट करेगा? बाय अ फ़ोन कॉल, क्या वो भगवान को एक फ़ोन कॉल लगाएगा? बाय ईमेल, या फिर ईमेल करेगा? By a letter, by visiting him personally, या फिर एक लेटर से या पर्सनली जाके उनसे मिलेगा? क्या डिसाइड किया था उसने? डिसाइड किया था बाय अ लेटर कि वो गॉड को एक लेटर लिखेगा। Okay, how much money did the Lencho need? Lencho को कितने पैसे की ज़रूरत थी? सेवन हंड्रेड पीसेस, टू हंड्रेड या हंड्रेड? कितने की ज़रूरत थी? या फाइव हंड्रेड? कितने चाहिए थे उसे? उसका आंसर है हंड्रेड पीसेस, ठीक है। The field looked as if it were covered with, उसकी फील्ड कैसी दिखाई दे रही थी? जैसे काय से कवर हो गई हूँ, वाटर से, वाटर से कवर हो गई हूँ, ऐसी लग रही थी, या फिर सॉल्ट से कवर हो गई हैं, जैसे नमक बिछ गया है पूरे में, ऐसी लग रही थी, या शुगर, या फिर शुगर फैल गई है चारों तरफ, या लोकट्स या टिड्डियों के दल ने आके हमला कर दिया, ऐसी लग रही थी उसकी फील्ड। तो आंसर है सॉल्ट, जैसे नमक बिछा दिया हो पूरे में, इस तरीके की लग रही थी, ठीक है। Who replied Lencho's letter? Lencho ने जो लेटर लिखा था उसका आंसर किसने दिया था? आप पोस्टमास्टर, पोस्टमास्टर ने दिया था, हिज वाइफ या उसकी वाइफ ने दिया था, हिज फ्रेंड्स या उसके फ्रेंड ने आंसर दिया किया था उसकी लेटर का, या गॉड ने खुद। तो आंसर क्या आएगा इसका? आंसर है पोस्टमास्टर। पोस्टमास्टर ने आंसर किया था ना, रिप्लाई किया था ना उसके लेटर का। हम्म।
The postmaster to help Lencho by giving him dash as a reply from God. Postmaster ने लेंचो की हेल्प की थी, क्या देकर, क्या दिया था एज अ रिप्लाई? फूड दिया था उसको, गिविंग हिम फूड, हम्म, या गिविंग हिम गोल्डन रिंग, या सोने की रिंग दे दी थी, गिविंग हिम मनी, या गिविंग हिम लेटर। क्या आंसर है इसका? इसका आंसर है मनी। तो आंसर क्या हो जाएगा? The postmaster to help Lencho by giving him money as a reply from God. Okay, चलिए आगे चलते हैं। The postman at the post office laughed. जो पोस्टमैन था पोस्ट ऑफिस का वो हंसा, क्योंकि क्यों हंसा था? He listened a funny joke, उसने एक फनी जोक सुना था इसलिए। Lencho sent him a letter, या लेंचो ने उसके लिए एक लेटर भेजा था इसलिए हंस रहा था वो। आगे देख लेते हैं। The postman received a parcel, या पोस्टमैन को एक पार्सल मिला था इसलिए खुश हो रहा था वो। The letter was addressed to God, या फिर उस लेटर पर जो एड्रेस लिखा हुआ था वो क्या लिखा हुआ था? टू गॉड, मतलब वो लेटर किसके लिए था? गॉड के लिए था, इसलिए हंस रहा था वो। ओके, तो आंसर है इसमें the letter was address to God. ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। How much money was the postmaster able to arrange? कितना पैसा पोस्ट मास्टर अरेंज कर पाए थे? Hundred paise, one thousand paise, seventy paise या फाइव हंड्रेड पेसेस? तो आंसर क्या है? सेवन हंड्रेड पे, सेवेंटी पेसेस। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। From the top of the hill he can seen ready to harvest his corn field along with. From the top of the hill, hill के टॉप से वो क्या देख पा रहा था, क्या देखा था उसने अपनी फील्ड के बारे में, उसकी फील्ड कहाँ थी, किस किनारे से दिख रही थी, कैसे कैसे दिख रही थी उसकी। वास्ट फील्ड, बहुत बड़ी फील्ड दिखाई दे रही थी, या विलेज दिख रहा था, या along with river, along with forest, क्या दिखाई दे रहा था उसे वहाँ से, वो किस तरीके से देख पा रहा था अपनी तैयार फसल जो खड़ी हुई थी उसको। अलॉन्ग विद रिवर इसका आंसर है। Why did postmaster decide to reply Lencho's letter? Postmaster ने ऐसा डिसाइड क्यों किया कि वो लेंचो का जो लेटर है उसको रिप्लाई करेंगे, आंसर करेंगे उसका? हम्म, he was kind hearted man, कि वो एक काइंड हार्टेड मैन थे इसलिए, या he was a good man, या वो बहुत अच्छे आदमी थे इसलिए, ही फेल्ट एम्पैथेटिक, या वो उसके प्रति सहानुभूति रख रहे थे, to preserve Lencho's faith in God, या फिर इसलिए कि लेंचो का जो भगवान में विश्वास था उसको वो बनाए रखना चाहते थे, इसलिए उन्होंने आंसर किया था। तो इसका आंसर है to preserve Lencho's faith in God. Postmaster ने उसके लेटर का आंसर इसलिए किया कि वो चाहते थे कि लेंचो का जो विश्वास है वो भगवान में बना रहे। ठीक है। Why was Lencho not surprise on seeing the money in the envelope?
लेंचो जो है सरप्राइज क्यों नहीं हुआ जब उसको मनी मिला एनवलप में? He was an ungrateful man, क्योंकि वो अनग्रेटफुल मैन है, हैं वो किसी के एहसान को कुछ नहीं समझता है, हैं बड़ा ही कृतघ्न है वो। या फिर he was too sad to acknowledge it, कि वो बहुत दुखी हो गया था वो जान के कि उसको कम पैसे मिले हैं, हैं he had unwavering faith in God, या फिर उसका जो विश्वास था भगवान वो कैसा था, बिल्कुल अनशेकेबल था, मतलब उसके विश्वास को कोई हरा नहीं सकता था, इतना विश्वास था भगवान पर, अखंड विश्वास था। नन ऑफ द अबव, या इनमें से कुछ नहीं। क्या होगा इसका आंसर? तो इसका आंसर है he had unwavering faith in God. चलिए अगला देखते हैं। Lencho was exchanging the letter with the God through. Lencho ने अपना लेटर कैसे एक्सचेंज किया भगवान के साथ, कैसे भेजा लेटर, आया गया उसका क्या हुआ? डोव, एक डोव पक्षी लेके गया था उसका लेटर, या उसने मेल के थ्रू भेजा था, या इंटरनेट के थ्रू, या एक अच्छे फ्रेंड से कहा जा भाई भगवान को लेटर दिया, ऐसा हुआ था। तो आंसर है इसका मेल, लेटर उसने मेल के थ्रू भेजा था। ठीक है, हाँ जी, अगला देखते हैं। Where did Lencho expect the downpour to come from? Lencho जो, जो है क्या आशा कर रहा था कि ये जो बारिश होगी वो किधर से आएगी, कौन सी दिशा से आएगी, south, north east, south east या नॉर्थ ईस्ट? तो इसका आंसर है नॉर्थ ईस्ट। ओके, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। On seeing the letter the postmaster was moved by Lencho's. उस लेटर को देख के पोस्ट मास्टर जो है किस ओर आकर्षित हो गए, वो उन्हें क्या लगा? उसकी हैंडराइटिंग को देख के बिल्कुल उसकी तरफ आकर्षित हो गए थे, या अनवेवरिंग फेथ, या उसका जो अखंड विश्वास था उसकी वजह से मूव्ड हो गए थे उसकी तरफ, या फिर हम क्या देखेंगे लव फॉर गॉड, या फिर भगवान के प्रति जो उसका विश्वास था उसको देख के, या डिटर्मिनेशन, या उसके डिटर्मिनेशन को देख के, उसके दृढ़ निश्चय को देख के। तो आंसर क्या होगा? अनवेवरिंग फेथ। ठीक है, उसका अनवेवरिंग जो फेथ था, है ना, अनशेकेबल जो फेथ था, अखंड विश्वास जो था भगवान का, उसको देख के वो जो है मूव्ड बाय लेंचो, लेंचो की तरफ मूव्ड हो गए थे। ठीक है, चलिए, Large droplet were equivalent to, उस जो लार्ज ड्रॉपलेट थी, बड़ी बड़ी बूंदें जो थी पानी की, वो किसके इक्विवेलेंट बताई हैं चैप्टर में? One cent coin, five cent coin, ten cent coin या ट्वेंटी सेंट कॉइन? तो आंसर है इसका टेन सेंट कॉइन। ठीक है, चलिए अगला देखते हैं। Which literary device has been used in they are new coins. एक फ्रेज यूज हो रहा हुआ है आपके चैप्टर में, they are new coins. They are new coins में कौन सी लिटरेरी डिवाइस यूज हुई है? मेटाफर, सिमली, पर्सोनिफिकेशन या एपोस्ट्रोफी? तो यहाँ पर लिटरेरी डिवाइस है मेटाफर। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। लेंचो बिकेम, बिकेम के बाद ब्लैंक है, आपको उसमें फिल करना है happy, emotional, irritated, angry. When he counted the money. Lencho क्या हुआ? खुश हुआ, इमोशनल हो गया, इरिटेट हो गया या गुस्सा हो गया? क्या हुआ जब उसने पैसे काउंट किए? तो वो नाराज़ हो गया था क्योंकि उसके पैसे पूरे नहीं थे। ठीक है, तो आंसर है एंग्री। ठीक है, what did Lencho compare the large rain drops with? Lencho ने जो है, जो लार्ज बड़ी बड़ी रेन ड्रॉप्स थी उसको किससे कंपेयर किया था? गोल्ड कॉइन से, न्यू कॉइन से, कॉपर कॉइन से या नन ऑफ दीज? तो आंसर है न्यू कॉइन्स। ठीक है, चलिए, when big drop of rain began to fall, Lencho went out to. जब बड़ी बड़ी बूंदें पानी की गिरने लगी तो लेंचो बाहर आया था। क्यों आया था? रिपेयर हिज रूफ टॉप, कि उसके छत जो थी टॉप से उसको रिपेयर करने के लिए आया था। वो टूटी हुई थी बारिश में टपके ना, इसलिए उसको ठीक करने के लिए बाहर आया था। हम्म, bring his ox enter inside the shed, कि अपने जो ऑक्स थे उनको जो है इनसाइड यानी अंदर ले जाने के लिए, बाहर ख़राब हो जाएंगे वो, सॉरी ख़राब <laughs> मतलब वो ऑक्स जो है भीग जाएंगे, इसलिए उनको बचाने के लिए बाहर आया था वो। Feel the pleasure of the rain on his body, या फिर वर्षा का जो आनंद था उसको लेने के, उसके आनंद को अपनी शरीर पर, उसकी बारिश की बूंदों को महसूस करने के लिए बाहर आया था वो। इरिगेट हिज फील्ड, या अपनी फील्ड को इरिगेट करने के लिए, सिंचाई करने के लिए, बारिश हो रही है तो लाओ चलो सिंचाई कर लें अपनी फील्ड की, इसलिए आया था। तो आंसर है feel the pleasure of the rain on his body. ठीक है, चलिए, हेल्प फ्रॉम गॉड मीन्स। अब इस चैप्टर में हेल्प फ्रॉम गॉड यानी भगवान की मदद का क्या मतलब है? हम्म, गॉड विल हेल्प एवरीवन, ये मतलब है। गॉड वुड हेल्प लेंचो, ये मतलब है। या फिर God wanted to help Lencho, या फिर भगवान जो है लेंचो की मदद करना चाहते थे। Lencho hope that God would help him. अब इसका आंसर बच्चों आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के बताएंगे। ठीक है, आप मुझे इस क्वेश्चन का आंसर लिख के बताएंगे, और अगर आप नहीं जानते हैं इसका आंसर तो आप कमेंट करके मुझसे पूछ भी सकते हैं। ठीक है, चलिए ये आपका होमवर्क है। अब अगला क्वेश्चन, What destroyed Lencho's field? Lencho की फील्ड को किसने डिस्ट्रॉय कर दिया था, क्या चीज़ ख़राब कर गई थी? हैवी रेनफॉल, बहुत तेज़ वर्षा हुई थी, फ्लड या बाढ़ आ गई थी, हेल स्ट्रोम या फिर क्या हुआ था, हेल स्ट्रोम आया था कि बड़े बड़े ओले गिरने लगे थे, इस तरीके की आंधी चली थी, या अर्थक्वेक आया था, हुआ क्या था, किस चीज़ से उसकी फील्ड डिस्ट्रॉय हो गई थी? तो आंसर है इसका हेल स्ट्रोम। ठीक है। Now we are really going to get some water, who said this line? ये लाइन किसने कही थी कि अब हमको थोड़े पानी की ज़रूरत है, बारिश की ज़रूरत है? Lencho's wife, Lencho's son, Lencho's daughter, या लेंचो ने खुद ही कही थी ये बात? ये कहा था उसकी वाइफ ने। तो आंसर है आपका ए, लेंचोज वाइफ। ठीक है। Lencho compare the quantum of damage with, Lencho ने किस चीज़ से कंपेयर किया अपने डैमेज को? वो जो उसकी फसल ख़राब हो गई थी उस चीज़ को किस चीज़ से कंपेयर किया? Attack by the wild animal, क्या वाइल्ड एनिमल के अटैक से कंपेयर किया था कि उसकी फील्ड ऐसे बर्बाद हो गई थी जैसे किसी जंगली जानवर ने हमला कर दिया हो? अटैक बाय रेड्स, या फिर उसकी फील्ड में चूहे घुस गए हों, इस तरीके से कंपेयर किया था। प्लग ऑफ लोकट्स, या फिर टिड्डी दल ने आके एकदम से हमला कर दिया हो उसकी फील्ड में। अटैक बाय कैटल, या फिर जो जानवर थे, पालतू जानवर थे, वो सब घुस गए थे उसकी फील्ड में, उससे कंपेयर किया था। तो इसका आंसर है प्लेग बाय लोकेट्स, यानी टिड्डी दल के हमले से उसने उसको कंपेयर किया था, जैसे उसके जो है फील्ड पे टिड्डी दल ने हमला किया हो, उससे भी ज़्यादा उसका नुकसान हुआ था, ऐसे उसने कंपेयर किया था ना। Who handed over the letter to Lencho? Lencho को जो है लेटर किसने हैंड ओवर किया आके, किसने दिया? आप फ्रेंड, किसी फ्रेंड ने ला के दिया था? पोस्टमास्टर, पोस्टमास्टर खुद आए थे देने, या पोस्टमैन ने दिया था, या उसकी वाइफ ने उसे दिया था? तो आंसर है पोस्टमैन, पोस्टमैन ने उसको लेटर दिया था। ठीक है, अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। The postmaster was fat and amiable man, what is the mean of amiable? उसमें जब पोस्टमास्टर का डिस्क्रिप्शन देते हैं चैप्टर में कि वो कैसा है, तो उसमें ये लाइन आती है कि वो कैसा है, फैट है, एमिएबल मैन है। तो इस एमिएबल का क्या मीनिंग है? एमिएबल का मीनिंग क्या फ़नी होता है, फ्रेंडली होता है, या रूड होता है, या हेल्पफुल होता है? बताइए बच्चों। तो इसका आंसर है फ्रेंडली। ठीक है, चलिए। On the envelope Lencho wrote, envelope के ऊपर लेंचो ने क्या लिखा था? उसने गॉड लिखा था, या टू द गॉड लिखा था, या टू गॉड लिखा था, क्या लिखा था? या A LETTER TO GOD?
तो आंसर है इसका A LETTER TO GOD. ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। What did Lencho address the post office employees? जो लेंचो है उसने क्या एड्रेस किया था, क्या एड्रेस किया एम्प्लॉय को, पोस्ट ऑफिस को, पोस्ट ऑफिस वालों को? हेल्पफुल कहा था, स्मार्ट एंड ब्रॉड माइंडेड कहा था, या बंच ऑफ क्रुक्स कहा था, या रूड कहा था? तो उसने कहा था बंच ऑफ क्रुक्स, ये बदमाशों का झुंड है, बहुत सारे बदमाश हैं यहाँ पर। What did Lencho ask for his second letter? Lencho ने अपने सेकंड लेटर में क्या मांगा था, क्या कहा था गॉड से? The remaining amount and not send it by mail. उसने कहा था कि जो बचा हुआ अमाउंट है वो दे दो और उसे मेल से मत भेजना, ऐसा कहा था उसने। मोर मनी या फिर और पैसा मांगा था। The remaining amount and send it by mail only, या फिर ये कहा था कि बचा हुआ पैसा दे दो और केवल डाक से ही भेजना उसे। ही डिडंट आस्क एनीथिंग, या फिर उसने कुछ नहीं मांगा था। तो इसका आंसर है A, the remaining amount and not sending it by mail, ये कहा था उसने। Find the word from the extract which means very closely. अब ऐसा वर्ड बताओ, आपके चैप्टर का ही है क्वेश्चन बच्चों ये, कि जिसका मीनिंग है very closely. Towards, intimately, promisingly, entire. तो ऐसा वर्ड है इंटीमेटली। ठीक है, इसका answer intimately. What was Lencho satisfied? जो है लेंचो को क्या चीज़ थी जिसने सेटिस्फाई किया था, संतुष्ट हो गया था वो, क्या चीज़ थी बताइए? On seeing money in the envelope, envelope में मनी देख के वो संतुष्ट हो गया था। On seeing the field of ripe corn with flowers, या अपनी फील्ड को देख के जो उसमें पके हुए कॉर्न लगे हुए थे फ्लावर्स के साथ, उसको देख के वो संतुष्ट हो गया था। On seeing a new tractor in his field, या उसने अपनी फील्ड में एक नया ट्रैक्टर खड़ा देखा था, इससे खुश हो गया। नन ऑफ दीज, या इनमें से कुछ नहीं। क्या है इसका आंसर? तो इसका आंसर है बच्चों on seeing the field of ripe corn with flowers. अपनी फील्ड में जो उसने पके हुए फसल एकदम लगी हुई थी कॉर्न की, पके हुए कॉर्न की फील्ड देखी उसने और उसमें फ्लावर्स देखे, उससे वो बड़ा खुश हो गया था। ठीक है। What was the only hope left in the hearts of Lencho's family? Lencho की जो फैमिली थी उनके हृदय में क्या लास्ट होप थी? Help from the close friend, कि उनकी मदद कोई क्लोज फ्रेंड करेगा आके, हम्म, कंपनसेशन फ्रॉम गवर्नमेंट, या गवर्नमेंट आके उनको कंपनसेशन देगी, या हेल्प फ्रॉम फार्मर एसोसिएशन, या फार्मर एसोसिएशन आके उनकी मदद करेगी, हेल्प फ्रॉम गॉड, या फिर भगवान की मदद। तो उनकी लास्ट होप क्या थी? भगवान की मदद।
What is the irony of this lesson? इस लेसन में क्या आयरनी है? मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन बच्चों, ये क्वेश्चन आपके लॉन्ग में भी आता है, शॉर्ट में भी आता है, वेरी शॉर्ट में भी आता है और मैंने यहाँ मल्टीपल चूज में भी आपको दे दिया है। What is the irony in this lesson? इस लेसन की आयरनी क्या है? Postmaster laughed at Lencho but still arrange money for help him. यह है आयरनी कि पोस्ट मास्टर ने उसका मजाक उड़ाया लेकिन फिर भी उसके लिए मनी अरेंज की। Lencho was sad after the hailstorm even though he was waiting for a shower. कि लेंचो जो है बहुत दुखी था हेल स्टॉर्म के बाद, जो ओले गिरे थे उसकी फील्ड में, उसके बाद बहुत दुखी था, फिर भी वो ये कामना कर रहा था, ये इच्छा कर रहा था, ऐसा इंतज़ार कर रहा था कि बारिश आ जाए, थोड़ा सा शावर आ जाए। Lencho blamed the post office employees who in fact helped him. कि लेंचो ने जो है उन लोगों पर इल्ज़ाम लगाया, उन्हें बंच ऑफ क्रुक्स कहा, फिर भी उन लोगों ने क्या किया, उन, उसकी मदद की पोस्ट ऑफिस एम्प्लॉयज़ ने, कि ये आयरनी है। Lencho write a letter to God, कि लेंचो ने गॉड को लेटर लिखा, ये आयरनी है इसमें। तो आंसर है Lencho blame the post office employees who in fact help him. ठीक है, चलिए आप लोग बच्चों क्या करिए कि क्वेश्चन क्वेश्चन लिखिए सिर्फ और सीधा सीधा आंसर लिखते जाइए। ठीक है, आपको आंसर याद होगा तो ऑप्शन कोई भी आए आंसर याद है, आप फटाफट उसको टिक करते जाएंगे, ठीक है, या फिल करते जाएंगे। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। दिस स्टोरी सेट्स इन, ये जो स्टोरी है ना ये कहाँ पर सेट है, कहाँ की है ये स्टोरी? इंडिया की है, साउथ अफ्रीका की है, लैटिन अमेरिका की, ऑस्ट्रेलिया की, कहाँ की? ये है लैटिन अमेरिका की। ओके, तो बच्चों ये था आपका मल्टीपल चूज क्वेश्चंस। लगभग कितने क्वेश्चन कर लिए हमने? हमने 45 क्वेश्चंस किए हैं। तो मैं समझती हूँ इस चैप्टर के लिए 45 क्वेश्चन एनफ हैं। ठीक है, तो आप इन्हें अच्छे से तैयार कीजिए। ये वीडियो आपको समझ में आया है, आपको अच्छा लगा है, आपके लिए हेल्पफुल है, तो मेरे इस वीडियो को लाइक करो, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करो और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो ताकि आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिल सके। Thank you for watching.